लोगों को भा रही बैंगलूरू की ट्रैफिक लाइट्स क्यूं लगाई दिल के आकार की लाइट्स मकसद जान रहे जाएंगे हैरान करनाटक के बैंगलूरू शेहर में कुछ ट्रैफिक लाइट्स लोगों का ध्यान अपनी और आकरशित कर रही है खास बात ये है कि दिल के आकार के इन लाइट्स को बड़े मकसद की वजह से लगाय गया है दरसल जो लाइट्स लगाई गई है वो दिल के आकार की है जो लोगों को बेहत पसंद आ रही है इन लाइट्सों को लगाने के पीछे का मकसद भारत को सूचना प्रोधग की हब या IT हब को हाट स्मार्ट सिटी में बदलने को प्रोधसाहित करने के लिए किया गया है। दिल के आकारवाली इन ट्रैफिक लाइट्स को मनिपाल हस्पताल, बैंगलूरू ट्रैफिक पोलिस और ब्रहत बैंगलूरू महानगर पालिका के संयुक्त प्रयास में स्थाफित किया गया है। पोलिस के साथ मिलकर ये दिल के आकार की लाल बत्या लगाई है। इन में दिल के आकार का लाल सिगनल, इरदै स्वास्थे के बारे में जागरुकता फैलाने वाले ओडियो मैसेज और कॉल करने के बजाए सीधा QR कोड स्कैन करने के इमर्जेंसी सर्विज का लाब उठाना शामिल है। रोशनी के साथ साथ उनका ओडियो संदेश भी शेहर में दिल पर जागरुकता फैलाने के लिए चला जा रहा है। इसके साथ ही QR कोड की उपलब्द किये गए हैं ताकि QR कोड को स्कैन किये जाने पर एक मरीज सीधा इमर्जेंसी नंबर से कनेक्ट होगा और फिर एक किलिक में एम्बूलेंस सर्विस से रिडिरेक्ट हो जाएगा। गौर तलब है कि ये कदम इमर्जेंसी स्थिती के दोरान मदद मोहिया कराने के लिए उठाये जा रहा है। लाइट से लोगों को बेहत पसंद आ रही हैं साथी लोग जमकर प्रशासन की तारीव भी कर रहे हैं। अगोर हो कि विश्व स्वास्ति दिवस की स्थापना पहली बार 1999 में वर्ल्ड हार्ट फेडरेशन ने विश्व स्वास्ति संगठन के सहयुग से की थी। वार्शिक आयूजन का विचार 1997 और 2011 तक WHF के अध्यक्ष एंटोनी BSD लुना द्वारा कलपना की गई थी। शुरुआत में ये दिन सितंबर के आखरी रव्यार को मनाय जाता था जिसका पहला उत्सव 24 सितंबर 2000 को हुआ था। हर साल विश्व एर्देदिवस को एक थीम के तहत मनाय जाता है। इस साल 2022 में विश्व एर्देदिवस की थीम यूज हार्ट पोर एवरी हार्ट है। विश्व एर्देदिवस की स्थापना के बाद से हर साल विश्व इस्तर पर रिदे स्वास्त जागरुकता अभिहान को बढ़ावा देने के लिए एक विशिष्ट विशय के इर्दिगिर्द ये दिन मनाय जाता है। इसके साथ सिलोगन इस दिवस का महत्व कुछ कौमन मिथिक और शुबकामनाय संदेश भी दिये जाते हैं। तो ऐसी तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहिए वन इंडिया हिंदी के साथ।